हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे kabuli chane ke chhole। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने आधा कप kabuli chana लिया है। इसे हमने रात भर के लिए पानी में भिगोने के लिए छोड़ दिया था। आप चाहे तो इसे दिन में पाँच से छः घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ सकते हैं। और तीन बड़े प्याज प्याज को हमने छीलकर इस तरह से थोड़ा महीन से काट लिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चना में से पानी निकाल देंगे। तो देखिए हमने चना में से पानी निकाल दिया है। अब हम एक कुकर लेंगे और कुकर में हम चना को डाल देंगे। अब इसमें से हम आधा प्याज डाल देंगे और आधा प्याज हम रख लेंगे। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, दो से तीन चम्मच सरसों तेल डाल देंगे, दो लहसुन डाल देंगे। लहसुन को हमने अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया है, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो नहीं भी डाल सकते हैं। दो तेज़पत्ता को तोड़कर डाल देंगे और तीन गिलास पानी डाल देंगे। अब इसका ढक्कन लगा देंगे। अब इसे गैस पर चढ़ा देंगे और फुल आंच पे इसमें छः से सात सीटी लगने देंगे। तो कुकर को हमने गैस पर चढ़ा दिया है। अब इसमें छः से सात सीटी लगने देंगे। तो अब सात सीटी लग चुका है। अब गैस बंद कर देंगे और कुकर को अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। चलिए तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो अब हम कुकर को उतार लेंगे और गैस पर कढ़ाई चढ़ाएँगे। तो गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है। इसमें हम डालेंगे चार से पाँच चम्मच तेल। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तो अब तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची डाल देंगे, एक छोटी इलायची डाल देंगे, तीन लौंग डाल देंगे, दो दालचीनी के टुकड़े डाल देंगे, तीन से चार काली मिर्च डाल देंगे और दो तेज़पत्ता डाल देंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। तो अब ये भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे जो प्याज हमने बचाया था वो प्याज मिला देंगे और प्याज को मीडियम आंच पे सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। बीच बीच में प्याज को चलाते रहेंगे। तो अब प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे आधा गिलास पानी और मीडियम आंच पे इसे हम दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे।
तो अब तीन मिनट हो चुके हैं। तो गैस यहाँ पर हम धीमी कर देंगे। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें एक चम्मच चिकन मसाला या मीट मसाला भी डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और मसाले को हम तब तक भुनेंगे जब तक कि मसाले से तेल अलग न होने लगे। मसाले को हम लो टू मीडियम आंच पे भुनेंगे और मसाले को हम बीच बीच में चलाते हुए भुनेंगे। तो अब मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। मसालों में से तेल अलग होने लगा है। अब हम गैस बंद कर देंगे और गैस पर से कढ़ाई को उतार लेंगे और गैस पर हम कुकर चढ़ाएंगे। देखिए कुकर अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसका ढक्कन खोल लेंगे। चलिए चेक कर लेते हैं चना अच्छी तरह से पका कि नहीं। देखिए चना अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब इसमें हम भुना हुआ मसाला इसमें डाल देंगे। अब गैस ऑन कर लेंगे, मिला देंगे और कढ़ाई में जो मसाला लगा हुआ है इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसमें डाल देंगे। अब इसका ढक्कन लगा देंगे। अब इसमें फुल आंच पे एक सीटी लगने देंगे। तो अब एक सीटी लग चुका है। अब गैस बंद कर देंगे और कुकर को अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। तो अब कुकर अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो अब कुकर का ढक्कन खोल लेंगे। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला, मिला देंगे। अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे इसी तरह छोड़ देंगे।
तो अब पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसका ढक्कन खोल लेते हैं। देखिए कितने अच्छे छोले बने हैं और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है।
तो आप भी इस तरह से छोले बनाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।